इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर civil, electrical, mechanical engineers eligible हैं, Freshers एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें
आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और WhatsApp ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका म्यूनिशंस इंडिया लिमिटेड की तरफ से निकाला गया है। ये संस्था आपकी मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पर बी बी टेक और डिप्लोमा वाले अप्लाई कर पाएंगे। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है Civil इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। Civil इंजीनियर्स के लिए टोटल यहाँ पर 10 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर 10 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इस ब्रांच में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर 10 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोडक्शन इंजीनियर्स के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। प्रोडक्शन इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर टोटल 10 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डायरेक्ट बेस रहने वाला है। जो भी बी बी टेक या फिर डिप्लोमा में आपके फाइनल मार्क आए हैं, उसी के हिसाब से शॉर्टलिस्ट करके यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ये एडवर्टीजमेंट आपका 14 जनवरी को निकाला गया है। 21 दिन के अंदर यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई कर देना है। बात करें आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में, तो बी बी टेक वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर नौ हज़ार रुपये प्रति मंथ और डिप्लोमा वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आठ हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन रहने वाला है। आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर।
इसके साथ ही यहाँ पर आप लोगों को गूगल फॉर्म के थ्रू भी यहाँ पर अपना एप्लीकेशन सबमिट करना है। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।